Hello everybody, this is Rajesh and you're watching Isha My Studio. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? दोस्तों अगर आप अपने टीवी के साउंड से सेटिस्फाइड नहीं हैं और आपको लगता है कि टीवी में कुछ आवाज़ आपको कम लग रही है और आप उसको एनहेंस करना चाहते हैं, उस साउंड को थोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं, या आप टीवी तो आपने बहुत अच्छा ले लिया है लेकिन आपने साउंड के बारे में ज़्यादा सोचा नहीं और अब आपको लगता है कि यार इसका साउंड कुछ बढ़ाना चाहिए, तो आपको एक soundbar लेना चाहिए। लेकिन मेरी व्यक्तिगत राय है कि आपको soundbar या म्यूजिक सिस्टम कुछ भी लें, कोशिश ये करें कि आप डॉल्बी एटमॉस लें। अगर आप मूवीज़ देखने के शौकीन हैं या आप गेम दे खेलने के शौकीन हैं, पी एस फाइव या एक्सबॉक्स आपके पास है, तो ज़रूरी हो जाता है कि आप Dolby Atmos soundbar या Dolby Atmos home theater ही लें। ये मेरी व्यक्तिगत राय है, फिर जैसा आपका बजट करे वैसा आप कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, creative Stage 360 का ये soundbar मैं आपके लिए लेके आया हूँ। डॉल्बी एटमॉस वाला 2.1 चैनल में 240 वाट में ये ज़बरदस्त आउटपुट देता है। ये आपको soundbar बहुत पसंद आएगा। इसके बारे में मैं और आगे बताऊं उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। आइए सबसे पहले इसका एक लुक देखते हैं। तो देखा दोस्तों आपने, creative Stage 360 में आपको एक soundbar मिलता है जिसमें दो चैनल होते हैं, एक Subwoofer मिलता है और साथ ही एक आपको आईआर रिमोट भी मिलता है। तो दोस्तों जैसा कि इसका खास फीचर्स है, Dolby Atmos soundbar है, ये आपको सिनेमैटिक साउंड देगा, 360 साउंड देगा। अगर नीचे से ऊपर की तरफ कोई रॉकेट उड़ के जाता है तो आपको एकदम ऐसा ही फील होगा। अगर लेफ्ट से राइट कोई ट्रेन जा रही है तो आपको एकदम ऐसा ही फील होगा कि आपके सामने ही ये घटना हो रही है। दोस्तों अगर किसी मूवी में आप बारिश का सीन देख रहे हो, आपको लगेगा कि ऊपर से बारिश हो रही है तो आपको एकदम रियलिस्टिक ही लगेगा। दोस्तों डॉल्बी ने ये Dolby Atmos टेक्नोलॉजी बनाई है, इसमें आपको आवाज़ें ऊपर से भी आती हुई महसूस होती हैं। Creative Stage 360 का ये जो soundbar है, इसमें soundbar के अंदर जो दो चैनल होते हैं ये बहुत ही क्लियर क्रिस्टल साउंड देते हैं। आप अगर कोई मूवी देख रहे हो तो उसमें जो डायलॉग्स वगैरह आएंगे वो एकदम आपको क्लियर सुनाई देंगे। और दोस्तों इसके साथ जो Subwoofer दिया हुआ है, इसको सुनने के बाद तो आपको एकदम ऐसा फील होगा कि आप सिनेमा हॉल में ही बैठे हुए हैं। आपको एकदम ऐसा लगेगा कि आप पर्दे पे कोई मूवी देख रहे हैं। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत इसका रिमोट है और आप उसको सारे फंक्शन इस रिमोट से ही इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आप अपने कॉम्पेटेबल डिवाइसेस जैसे कि टीवी, कंप्यूटर, गेम कंसोल, इनको आप आसानी से कनेक्ट कर सकें, इसके लिए बहुत से connectivity ऑप्शन इसमें दिए हुए हैं। आइए एक एक करके आपको बता देता हूं। इसमें आपको HDMI ARC मिल जाएगा, Optical मिल जाएगा जिससे आप पी एस फोर टी वी को कनेक्ट कर सकते हैं, HDMI ज़ीरो की भाई इसमें ऑप्शन दिया हुआ है और इसमें Bluetooth 5.0 दिया हुआ है। दोस्तों डॉल्बी एटमॉस के कंटेंट्स अगर आप देखना चाहते हैं तो आप नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार और एचबीओ वगैरह पे ये कंटेंट आप आसानी से ढूंढ सकते हैं और चला सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इंस्टॉल करना है तो इसको टेबल टॉप आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। वॉल माउंट के लिए इसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। क्रिएटिव लैब ने Creative Stage 360 को बनाया है और इसका प्रोडक्ट का डायमेंशन है 8.5 centimetre into 56.5 centimetre into 7.5 centimetre और 5.8 किलोग्राम इसका वेट है। दोस्तों इसके बॉक्स में आपको एक Soundbar मिलेगा, एक Subwoofer मिलेगा और एक रिमोट कंट्रोल मिलेगा। आपको बैटरी से इसमें नहीं मिलेगी और आपको इसमें Optical केबल भी मिलेगी और एक मैनुअल गाइड बुक भी आपको मिलेगी। दोस्तों आइए कुछ इसके टेक्निकल्स देख लेते हैं। 2.1 channel तो ये है ही और ये स्पीकर एम्पलीफिकेशन टाइप एक्टिव है, 240 वॉट ऑडियो आउटपुट है और इसमें आपको Bluetooth HDMI मिलता है। क्रिएटिव लैब ने इसको बनाया है और ये अभी 2022 का ही मॉडल है। Creative stage 360 Dolby Atmos में बहुत ही शानदार Soundbar है और ये 21,000 के आसपास ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध है और 40,000 के आसपास इसकी एमआरपी है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, वहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं। तो दोस्तों ये आपको Soundbar कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लीजिएगा। इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।